मुख्यमंस्री का हेलिकॉप्टर नेपाल बॉर्डर के समी पी लोहिया हेड में शारदा जल विद्यूत परियोजना के पासपने हेलिपेड में उतरा लोहिया हैड में उतरने के बाद मुख्यमंसरी ने सर्वप्रतम लोहिया हैड जल विद्यूत परियोजना का निरिक्षन किया वहीं मीडिया से वारता में मुख्यमंसरी धामी ने कहा कि गर्मी का मौसम आ रहा है गर्मी में बिजली की काफी खपत होती है जिसके कारण बिजली की कमी का सामना करना पड़ता है बिजली की कमी को दूर करने के लिए जल विद्यूत परियोजनाओं में किस तरीके से बिजली का उतपादन बढ़े इसका जाइजा लेने के लिए उन्होंने खटिमा में शारदा जल विद्यूत परियोजना का निरिक्षन किया है। इसके साथ ही जल विद्यूत परियोजनाओं के अधिकारियों से विद्यूत उत्पादन बढ़ाने के लिए भी चर्चा की। कि हमारे जितने भी पाओर आउस हैं कि उत्पादन चंता है वो इतनी चंता के हैं और कितना इस समें उत्पादन हो रहा है उस सभी को देखने के लिए और तो कि कर्भी का समय आ गया है इस समय में बिल्डी कि हमारी किलत होती है इसलिए मैंने आज यहां का निक्षण किया है और यह सही है कि अभी बिजली की अकिलत ती गर्मी शुरू होती है नारी शुरू हो जाती है उसके लिए भी हम लोग रास्ता मिकाल रहे हैं उसके लिए बिकाल रहे हैं